जय हिंद दोस्तों, welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आप सभी बच्चों का स्वागत है। इस वीडियो में हम अध्याय सिक्स, चैप्टर सिक्स, रेखाएँ एवं Angles, Lines and Angles का यह हमारा पार्ट नंबर एट है। इस पर हम Exercise 6.1 के Question नंबर फाइव कंप्लीट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हम पहुंच चुके हैं एक पेज नंबर 118 पे, जहां पर दिया है 6.1 का Question नंबर फाइव। तो चलिए समझते हैं Question नंबर फाइव पूछ क्या रहा है। आकृति six point one seven, six point one seven आकृति में पी ओ क्यू एक रेखा है, पी ओ क्यू एक रेखा है जो कि हमें नजर आ रहा है। किरण ओ आर, किरण ओ आर रे है। रे क्या होता है, किरण क्या होता है, जिसका एक बिंदु को हम बढ़ा सकते हैं, एक बिंदु क्या होता है, इंड बिंदु होता है, अर्थात एक बिंदु को हम नहीं बढ़ा सकते हैं। ये हमारा क्या कहलाता है, रेखा कहलाती है। ठीक, तो रेखा क्या होता है, रेखा खंड क्या होता है, तो आप यदि पुराने वीडियो नहीं देखे हैं तो आप पुराने वीडियो देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। यदि जो बच्चे लाइन से देख के आ रहे हैं उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही हो, आप चाहें तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक, कि आपको कितना मज़ा आ रहा है पढ़ने में। ठीक, तो किरण ओ क्यू एक रे, रे है, रेखा है, पी क्यू पर लंब है, पी क्यू पर क्या है, लंब है। लंब क्या होता है, अर्थात जो रेखा लंब होती है, अर्थात ये क्या है, 90 डिग्री है। लंब का मतलब क्या होता है, 90 डिग्री। किरण ओ पी, ओ पी, किरण O P, O R, O R के बीच में ओ एस, इन दोनों के बीच में क्या है, एक किरण ओ एस है, एक अन्य किरण है। तो सिद्ध क्या करना है, angle R O S, angle R O S, ये वाला एंगल ये छोटा सा है, वो half of angle Q O S, angle Q O S minus angle P O S, angle P O S, इन दोनों के माइनस का एक हाफ है। ठीक, ये हमें क्या करना है, प्रूव करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये Question आपको अच्छे से दिखाई दे रहा है, बिल्कुल दिखाई दे रहा होगा। ठीक, तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, सिद्ध क्या कर दिया क्या क्या है ये हम पहले समझते हैं। तो दिया क्या क्या है इस Question में, देखिए Question तो आपको एमसीक्यू आएगा, इस साल Question एमसीक्यू आएगा। ठीक, आपको यदि सिलेबस के बारे में नहीं पता है कि कैसे Question आएगा क्या आएगा, तो आप सिलेबस के वीडियो देख लीजिए प्लेलिस्ट पे जा करके। ठीक, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी दिया है, वहाँ से भी आप जा, जा करके देख सकते हैं। ठीक, तो सिलेबस पहले अच्छे से देख लीजिए कि कितने नंबर का पेपर आएगा, कैसे पेपर आएगा, जिससे आपको बहुत ही आसानी होगी पढ़ने में और कोई भी Question समझने में। ठीक, तो इंसान को पेपर देने से पहले उसको पता होना चाहिए कि हमारे पेपर में आने क्या क्या वाला है और क्या क्या सिलेबस से हट चुका है। ठीक, तो चलिए इस Question पर ध्यान देते हैं। तो दिया क्या क्या है हमारे पास, दिया क्या क्या है, पी ओ क्यू एक रेखा है, ठीक है, और ओ आर, ओ आर जो है पी क्यू पर क्या है, परपेंडिकुलर है, तथा ओ एस, ओ एस क्या है, O S angle P O R के बीच एक किरण है, पी ओ आर के बीच एक किरण है क्या, ओ एस। ठीक, इतना हमें क्या है दिया है। प्रूफ क्या करना है हमें, सिद्ध क्या करना है हमें, angle R O S, angle R O S, ये वाला एंगल, ये वाला जो छोटा एंगल है उसके क्या करना है, half of angle Q O S, angle Q O S ये वाला एंगल और माइनस करना है इस वाले एंगल का, उसका हाफ होगा, उसका हाफ होगा कौन सा एंगल, ये वाला। ठीक, ये हमें क्या करना है, सिद्ध करना है। तो चलिए सिद्ध करते हैं। तो क्या क्या है, तो देखिए एंगल आर ओ क्यू बराबर क्या है, 90 डिग्री। एंगल आर ओ क्यू बराबर है 90 डिग्री, क्योंकि ये ओ आर है जो कि पी ओ क्यू पर क्या है, एक लंबवत है, अर्थात 90 डिग्री पर कट कर रहा है। ठीक, इसलिए आर ओ क्यू हमारे पास क्या है, 90 डिग्री है। ठीक, तो angle P O R, angle P O R और angle R O Q, angle R O Q ये दोनों मिलकर क्या है, 180 है, क्योंकि ये किस मेथड से, रैखिक युग्म मेथड से। ठीक, इतना आपको समझ में आ गया। तो यहाँ पे क्या दिया है, आर ओ क्यू हमारे पास 90 डिग्री दिया है, तो हम आर ओ क्यू की जगह 90 डिग्री रख देंगे। तो ये 90 डिग्री क्या इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, पी ओ आर बराबर 180 माइनस 90, तो हमारे पास आ जाएगा पी ओ आर बराबर 90 डिग्री। ठीक, हमारे पास क्या आ गया, पी ओ आर बराबर क्या आ गया, 90 डिग्री आ गया। अब इसके आगे यहाँ तक तो हमें पता चल गया कि पी ओ आर हमारे पास 90 डिग्री है। हमें क्या करना है, ये वाले एंगल के साथ प्रूफ करना है। ठीक, तो समझिए अब angle R O S, angle R O S, angle R O S ये वाला छोटा एंगल है, ये कैसे करेंगे, यदि ये हमें ये एंगल निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, इस बड़े वाले एंगल से आर ओ पी से यदि हम इस छोटे वाले एंगल को घटा देंगे, इस वाले एंगल को, तो हमारे पास ये वाला एंगल मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा। ठीक, यदि हम इस वाले एंगल से ये वाला एंगल, इस बड़े वाले एंगल से ये छोटा वाला एंगल घटा देंगे तो ये वाला एंगल हमें मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा। तो वही कर रहे हैं, angle R O S, angle R O S बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, angle P O R, P O R इस वाले वाले एंगल से angle P O S, P O S इस वाले एंगल को घटा देंगे तो हमारे पास आ जाएगा एंगल आर ओ एस। यहाँ तक समझ में आ गया, ठीक है। तो अब आगे समझते हैं।
तो ध्यान दीजिएगा, फिगर को हमने इधर ले आए हैं, इधर फिगर है और इसके बाद आगे समझना है, ठीक। तो इसके बाद क्या है, angle P R O S, angle R O S कौन सा, एंगल आर ओ एस बराबर क्या है हमारे पास, angle Q O S, angle Q O S minus angle R O Q, R O Q. अर्थात यदि हमको ये वाला एंगल निकालना है किसमें से, इन वाले में से, तो हमें क्या करना पड़े, यदि इस एंगल को निकालना है इनमें से तो क्या करना पड़े, इस बड़े वाले एंगल से इस छोटे वाले एंगल को घटा देंगे, इस बड़े वाले एंगल से इस वाले छोटे एंगल को घटा देंगे तो हमारे पास ये हो जाएगा, अर्थात आर ओ एस बराबर क्या हो जाएगा, Q, Q O S, Q O S minus R O Q, ठीक, इस वाले छोटे एंगल को घटा देंगे तो हमारे पास दो इक्वेशन आ गए, एक ये वाला एक ये वाला। अब समीकरण वन और समीकरण टू दोनों को जोड़ देते हैं तो क्या हो जाएगा, angle R O S, angle R O S, अर्थात हमें जोड़ते कैसे हैं इस बात को ध्यान रखिएगा। इक्वल के साथ क्या होता है, ये आर एच एस होता है और यहाँ पे होता है एल एच एस, तो एल एच एस को एल एच एस के साथ जोड़ेंगे, अर्थात आर ओ एस को आर ओ एस के साथ जोड़ेंगे और इसको हम इधर के साथ जोड़ेंगे, ठीक। तो इस पार्ट को इसी पार्ट में एल एच एस को एल एच एस के साथ जोड़ेंगे और आर एच एस को आर एच एस के साथ जोड़ेंगे, इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा, ठीक। तो यहाँ पे क्या होगा, R O S plus R O S, यहाँ पे भी आर ओ एस, यहाँ पे भी R O S, R O S plus R O S बराबर क्या हो जाएगा, angle P O R, angle P O R minus angle P O S, angle P O S, ये वाला पार्ट, यह वाला पहला वाला मिल गया, और दूसरा पार्ट कहाँ पे है, angle Q O S, Q O S minus R O Q, R O Q, ये दोनों क्या है, बीच में क्या है, प्लस है, ठीक। ये देखिए, तो यहाँ तक समझ में आ गया। आगे देखिए, आगे क्या है, तो ये दोनों क्या हो जाएगा, twice of angle R O S हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा ट्वाइस ऑफ आर ओ एस। अब यहाँ पे देखिए R O Q, R O Q क्या है हमारे पास, 90 डिग्री है, बिल्कुल आर ओ क्यू हमारे पास 90 डिग्री, शुरू में ही पढ़ना हमने पढ़ा। और P O R, P O R भी हमारे पास 90 डिग्री है, जो कि हमारे अभी पहले ही निकाला था, क्योंकि ये दोनों रैखिक युग्म है, तो ये 90 है तो ये भी 90 होगा, तो ये दोनों की जगह हमने 90 90 रख दिया, तो ये प्लस 90 और माइनस 90 क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, तो हमारे पास बचेगा क्या, एंगल क्यू ओ एस। ये आपको नजर नहीं आ रहा तब देखिए, ये प्लस 90 और माइनस 90 ये दोनों क्या हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे, कट जाएंगे, तो हमारे पास बचेगा क्या, angle Q O S minus angle P O S, ठीक। अब ये दो इधर है तो दो इधर चला जाएगा, तो मल्टीप्लाई के साथ दो है तो इधर डिवाइड के साथ जाएगा, तो एंगल आर ओ एस बराबर हो जाएगा half of angle Q O S minus angle P O S, ठीक। समझ में आ गया। ऐसे ही आपको सारे क्वेश्चन को प्रूफ करना है, ठीक। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे हमारा कंप्लीट होता है Question number five, exercise 6.1 का Question नंबर 5 यहाँ पे कंप्लीट होता है। ठीक, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में Question नंबर 6 के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए और सुरक्षित रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें।